Hello guys and girls, welcome to Study Attic. I am Tushar. अब हमने आज पढ़ना है advent of Britishers in India. इसके पहले हम एडवेंट ऑफ पोर्टुगीज, डच और डेन्स जो हैं वो पढ़ चुके हैं। तो आज हम अपने Lecture की जो शुरुआत है वो जॉन मिल्डन हॉल के नाम से स्टार्ट करेंगे। John Mildenhall was the first to came in India in 1599। John Mildenhall पहले ब्रिटिशर थे जो कि पहली बार इंडिया आए 1599 में, 99 में। तो उनके आने का पर्पज़ क्या था? वो देखना चाहते थे कि ब्रिटेन के इंडिया में trade के क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं, क्या उन्हें वहाँ पे अभी क्या उनके लिए कोई स्पेस बचा हुआ है बाकी यूरोपियंस के आने के बाद। तो ऐसे में उसे यहाँ आने के बाद उस समय ब्रिटेन के एंटर करने के लिए potential दिखा और इस तरह ब्रिटेन द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई गई। अब उन्होंने एक प्राइवेट कंपनी इसलिए बनाई क्योंकि सरकार प्रॉफिट को सिर्फ कुछ चंद हाथों में ही रहने देना चाहती थी। अगर यूरोप से बहुत सारे ट्रेडर trade करने आते तो प्रॉफिट जो है वो इंडिया को होना था, लेकिन अब क्योंकि सिर्फ एक ही प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी तो trade भी monopolistic होता और सारा प्रॉफिट कुछ लिमिटेड लोगों के हाथ में ही आ जाता। बहुत सारे ट्रेडर्स अगर आते तो डेफिनेटली आपको पता है कि यहाँ के जो ट्रेडर्स हैं, यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हैं, उनके पास ऑप्शंस होती, वो तो दूसरे को कह रहे थे कि तुम नहीं लोगे तो एक और ले लेगा आके, है ना। तो उन्होंने क्या किया कि ब्रिटेन से एक ही कंपनी जो कि फ्यू हैंड्स में ही थी, तो उसको वहाँ पे एस्टेब्लिश किया और उसके थ्रू trade जो है इंडिया में करवाया, ताकि प्रॉफिट जो है, जो मोनोपोली है, जो एक से होती है दो बंदों की डीलिंग के बीच में, बार्गेनिंग पावर जो है वो ब्रिटेन के हाथ में रहे, ना कि इंडियंस के हाथ में रहे। अब जो कंपनी 1599 में बनाई गई उसे कहा गया Merchant Adventurers. That was to be trading across East Indies region. Merchant Adventurers ने साउथ ईस्ट एशिया और इंडिया का जो रीजन है, मतलब इसे हम कहते हैं ईस्ट इंडीज रीजन, तो इस जगह पे क्या था, <clears throat> trade करना था Merchant Adventurers ने। तो क्वीन एलिजाबेथ वन, उस समय जो क्वीन थी इंग्लैंड की, so she gave charter to the company in 1600। उसने 1600 में एक Charter कंपनी को दे दिया जिसके अकॉर्डिंग वो कंपनी monopolistic trade India में कर सकती थी, लेकिन कितने टाइम के लिए? सिर्फ 15 साल के लिए। तब मोनोपोली फॉर इनडेफिनिट टाइम कब दी गई? वो दी गई थी 1609 में, जब James वन जो थे British क्राउन वो आए। जब वो आगे राजपाट संभाल लेंगे तब कहीं जाके कंपनी को एक प्रॉपर जो है monopolistic trade जो है इनडेफिनेट टाइम के लिए मिलेगा। और पहले तो क्वीन ने Merchant Adventurers को ये समझकर पंद्रह साल के लिए मोनोपोली दे दी कि वो लोग ब्रिटेन में रेवेन्यू को एनहेंस करेंगे। लेकिन अगले नौ साल में जब प्रॉफिट का एक्सटेंट देखा गया तो जेम्स वन ने कंपनी में अपने शेयर्स रखे और trade को इनडेफिनेट टाइम के लिए British ईस्ट इंडिया कंपनी को मोनोपोली दे दी उसकी। यहाँ से ये समझ में आता है कि अब जो है British State है, जो ब्रिटेन है, वो इन्वॉल्व कर चुका है अपने आप को trade trade में इंडिया के साथ। एक मैं आपको और बात इसके साथ बता देता हूँ कि 1690 तक ब्रिटेन में थी मोनार्की। जो पार्लियामेंट्री एस्टेब्लिशमेंट्स होंगी जो कि इंडिया में आएंगी वहाँ की ब्रिटेन की, वो आएंगी 1690 के बाद। 1690 तक वहाँ पे एक क्राउन का कंप्लीट कंट्रोल था, ठीक। तो अब क्या है कि जेम्स वन, जेम्स वन जो British क्राउन है, sent Captain Hawkins to Jahangir. अब वो Captain Hawkins को Jahangir के दरबार में भेजते हैं, लेकिन क्यों भेजते हैं? टू आस्क हिम कि वो एक फैक्ट्री सेटअप करना चाहते हैं सूरत में। अब Captain Hawkins ने सूरत में फैक्ट्री एस्टेब्लिश करने के लिए Jahangir के पास, Jahangir के पास एक अपील की। सूरत में ही वैसे उसने क्यों ये किया? उसको कहीं और trade करने के लिए या फिर कहीं और फैक्ट्री एस्टेब्लिश करने के लिए डिमांड क्यों नहीं रखी? तो सूरत में ही उसने ऐसी डिमांड क्यों रखी? क्योंकि सूरत उस समय का बिजिएस्ट पोर्ट था, वहाँ से ही trade जो है सबसे ज़्यादा हुआ करता था सूरत से। तो Jahangir ने Captain Hawkins की ये जो अपील थी उसने उसको डिक्लाइन कर दिया कि हम आपको परमिशन नहीं देंगे, क्योंकि उसे लगता था कि जो पोर्टुगीज़ नेवल पावर है वो नेवल पावर में सबसे आगे है पोर्टुगीज़, और अगर वो ब्रिटिशर्स को फैक्ट्री लगाने की परमिशन दे देता है तो पोर्टुगीज़ जो हैं वो इंडियन मैरीटाइम trade जो है उसको सफोकेट कर देंगे। अब इस इशू को देखते हुए Captain Hawkins ने ब्रिटेन को एक लेटर लिखा जिसमें उसने ब्रिटेन सरकार को कहा कि अगर वे भारत के साथ व्यापार करना चाहते हैं तो पोर्टुगीज़ को भारतीयों की आंखों के सामने एक नेवल बैटल में हराना होगा, तभी उन्हें सीरियसली लिया जाएगा। उसी समय ब्रिटेन ने क्या किया, एक ग्रेट एक्सपेडिशन लॉन्च किया इंडिया की तरफ, जिसने सूरत के पास एक जगह है उसका नाम है Swally, वहाँ पे Portuguese Navy को हरा दिया। उस एक्सपेडिशन को लीड करने वाले थे Captain Best. अब इसको याद रखना Captain Best को कि वो बेस्ट था, इसलिए उसने Portuguese Navy को सूरत के पास Swally जगह पे हरा दिया। इसके बाद British को इमीडिएटली trade परमिशंस मिल गई।
अब इसके पहले जब ब्रिटेन को Jahangir ने परमिशन नहीं दी थी, तब भी British ने अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में 1611 में एस्टेब्लिश कर दी थी। और सूरत में फिर फैक्ट्री कब एस्टेब्लिश हुई? सूरत में फैक्ट्री एस्टेब्लिश हुई 1613 में। और James one again sent a new representative in 1615, namely Thomas Roe. James one ने अब एक नया रिप्रेजेंटेटिव जो है 1615 में ब्रिटेन का, उसको फिर से Mughal Durbar में पेश किया और उस रिप्रेजेंटेटिव का नाम था थॉमस रो। ठीक है, यहाँ तक तो एक कहानी चली। अब आपने प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एक पॉइंट्स नोट करने हैं, जिसमें मैं आपको कुछ British फैक्ट्रीज के बारे में लिखवाऊंगा। आपने उसको नोट कर लेना है कि कहाँ पे कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट फैक्ट्रीज थी ब्रिटिशर्स की, और कुछ एक ऐसे पॉइंट लिखवाऊंगा जो आपको प्रीलिम्स में हेल्प करेंगे, जिसमें एक क्वेश्चन आने की उम्मीद हो सकती है अगर क्वेश्चन बुक सोचते हैं कि उन्होंने एडवेंट ऑफ ब्रिटिशर से डालना है। तो इसको नोट कीजिए, इंपॉर्टेंट British फैक्ट्रीज। अब जब मैं कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट British फैक्ट्रीज, तो हम देखेंगे कि किस डायरेक्शन में, मतलब इंडिया के कौन से एरिया में कहाँ कहाँ पे कौन सी फैक्ट्रीज है। अब वेस्ट में कौन कौन सी फैक्ट्रीज थी ब्रिटिशर्स की, तो उसमें पहली फैक्ट्री थी आगरा में, अहमदाबाद में और बड़ौदा में। ये तीनों जो फैक्ट्रीज थी ये सूरत के अंडर थी, इसको आप याद रखेंगे। अब इन फैक्ट्रीज पर क्या होता है कि मराठा जो है ना रिपीटेडली प्लंडर करते हैं, मतलब रिपीटेडली इन फैक्ट्रीज को लूटने का काम करते हैं, जिससे तंग आकर British अपना जो हेडक्वार्टर है वो सूरत से शिफ्ट करके बॉम्बे ले चलते हैं। अब वो बॉम्बे में क्या है कि उनकी नेवी जो थी वो सुपीरियर थी, तो as a navy was superior so Bombay island उनको जो था बेस्ट सूट करता था as a headquarter west, west India में, मतलब वेस्टर्न साइड में अगर उसकी फैक्ट्री कहीं पे लगानी है उसने और वहाँ पे अगर हेडक्वार्टर रखना है वेस्टर्न एरिया में, तो उनको जो है एक आइलैंड बेस्ट सूट कर रहा था जो था बॉम्बे। और बॉम्बे जो है वो हेडक्वार्टर बनाया गया 1685 में, और उसका जो पहला गवर्नर था वो था जेराल्ड ऑंगियर। इसको याद रखेंगे, Gerald G E R R A L D, आगे Aungier A U N G I E R, ये पहला वहाँ का गवर्नर रहा। अब बात करते हैं साउथ इंडिया में। तो साउथ इंडिया में जो फैक्ट्रीज थी वो थी मसूलीपट्टनम और आराम गांव। आराम गांव जो है वो पुलिकट लेक के पास है, पुलिकट के पास है आराम गांव। तो इसके रिलेटेड एक पॉइंट है कि फ्रांसिस डे, नाम है बंदे का Francis Day, got Madras from Raja of Chandragiri. Chandragiri के राजा से फ्रांसिस डे ने मद्रास जो है वो ले लिया, where Fort Saint George was established as new headquarter. तो अब आपको पता चल गया कि जो फोर्ट सेंट जॉर्ज कहीं पे नाम आएगा तो आपने उसको कोरिलेट करना है ब्रिटिशर्स के साथ कि वो ब्रिटिशर्स का हेडक्वार्टर है और राजा ऑफ चंद्रगिरी ने फ्रांसिस डे को दिया था और कहाँ पे है वो? मद्रास में। ठीक है, अब ईस्ट की तरफ आ जाओ। ईस्ट की तरफ क्या है? हरिहरपुर। हरिहरपुर उड़ीसा में है। एक जगह है बालासोर, वो भी उड़ीसा में है। फिर अगली जगह है हुगली, पटना, ढाका, कासिम बाजार। इसमें से जो कासिम बाजार है, ढाका है, पटना है, ये पटना तो बिहार में है, ढाका और कासिम बाजार जो है ये बंगाल एरिया में आ जाएगा। तो जॉब चरनॉक एक इंसान था, जॉब चरनॉक क्या है, उसने एक अपनी फैक्ट्री लगाई। तो उसने फैक्ट्री कहाँ लगाई? ब्रिटिशर था, कहाँ पे फैक्ट्री लगाई उसने? उसने लगाई सूतानती में, जहाँ पे कैलिकट्टा और गोविंदपुरा जो है वो फोर्ट विलियम को वहाँ पे एस्टेब्लिश करेंगे। मतलब सूतानती एक एरिया है जिसमें जब कैलिकट्टा और गोविंदपुरा को मिला दिया जाता है तो आज का जो है वो कैलकट्टा वही एरिया कहलाता है। और वहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया था फोर्ट विलियम, किसके द्वारा वहाँ पे फैक्ट्री एस्टेब्लिश की गई थी पहले? पहले फैक्ट्री एस्टेब्लिश की गई थी जॉब चरनॉक के द्वारा, और उसके बाद वहाँ पे फोर्ट विलियम बना। तो this area will become the headquarter of British India till 1912। अब 1912 ईस्वी तक ये जो एरिया है फोर्ट विलियम्स, ये बंगाल साइड में ब्रिटिशर्स का मेजर हेडक्वार्टर रहेगा। और जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे फोर्ट विलियम के, उनका नाम था चार्ल्स आयर। चार्ल्स, आगे आयर का स्पेलिंग है ई वाई आर ई। तो इसके बाद एक और इंसान की बात करेंगे, एक ऑफिसर था जिसका नाम था जॉन चाइल्ड। वो एक ऐसा पहला इंसान था जिसने ये कहा कि ब्रिटिशर्स को या फिर British ईस्ट इंडिया कंपनी को अब एक एग्रेसिव पॉलिसी अडॉप्ट कर लेनी चाहिए टुवर्ड्स इंडिया। ये 1690 ईस्वी के आसपास का समय था जब उसने ये बात बोली। अब एग्रेसिव पॉलिसीज़ को फॉलो करने पर उस समय औरंगज़ेब का जो गुस्सा है वो भड़क उठा और उसने सभी British एस्टेब्लिश एस्टेब्लिशमेंट जो थी उन पर अपनी फ़ौज से आक्रमण करवा दिया, जिससे ब्रिटिशर्स की हो गई हार। बाद में ब्रिटिशर्स ने पंद्रह लाख रुपए का एक तो हर्जाना भरा और अगले पचास साल तक कोई भी एग्रेसिव पॉलिसी नहीं अपनाई।
अब इस कंटेम्प्रेरी टाइम के दौरान कुछ आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखवा देता हूँ। एक तो आप नाम लिखो ऑलिवर क्रॉमवेल। ऑलिवर क्रॉमवेल उसने क्या किया, एक British कंपनी बनाई, ठीक है, और वो जो British कंपनी थी उसको जॉइंट स्टॉक कंपनी पे, जॉइंट स्टॉक कंपनी बना दी एक उसने, ठीक है, ऑलिवर क्रॉमवेल ने। एक ये नाम याद रखने वाला ऑलिवर क्रॉमवेल। दूसरी आपको याद रखने वाली बात है इंटरलोपर्स क्या होते हैं, I N T E R L O P E R S, interlopers. इसके बारे में थोड़ा सा जान लो कि ये वो लोग थे जो इंडिया से गुड्स को स्मगल करते थे यूरोप में, लेकिन ये British ईस्ट इंडिया कंपनी का हिस्सा नहीं थे। यूजुअली ये वो लोग होते थे जो घूमने के लिए इंडिया आते थे और छुपाकर सामान जो है वो यूरोप पर, यूरोप ले जाते थे और वहाँ पे बेच देते थे। इंटरलोपर्स और एक अलग थी बड़ी कंपनी ब्रिटेन की जिसका नाम था इंग्लिश कंपनी ऑफ मर्चेंट्स। उन्होंने जो मोनोपोली मिली थी ना British ईस्ट इंडिया कंपनी को, उसको अपोज किया। लेकिन जब उसने अपोज किया तो British सरकार ने क्या किया कि ये जो डिफरेंट ट्रेडिंग कंपनी है ना, इसको ही ये मतलब ये जो इंटरलोपर्स और ये जो इंग्लिश कंपनी ऑफ मर्चेंट्स है, इसको British ईस्ट इंडिया कंपनी में मर्ज कर दिया। तो 1707 में क्या होता है कि जो डिफरेंट ट्रेनिंग, ये डिफरेंट ट्रेडिंग कंपनीज है ना, ये एक साथ आकर एक नई कंपनी बनाती हैं जिसका नाम होता है United Company of the Merchants of England Trading to the East Indies. United Company of the Merchants of England Trading to East Indies. It was this company that carried on trade with India till 1857. Okay, so that's all for now. बाकी हम इसके बाद के लेक्चर्स में कंटिन्यू करते हैं। Thank you.